हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to add Facebook leads to Google Sheets for dropshipping business. तो एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि मेरा एक dropshipping का बिजनेस है और अपने इसी बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है फेसबुक का, जहां पे मैं अपने बिजनेस की मार्केटिंग करता हूं। मैंने फेसबुक पे सबसे पहले तो अपने बिजनेस का एक पेज क्रिएट करके रखा है और इसी पेज पे मैंने रन किया है अपना एक लीड एड। अब जब भी मुझे कोई नई लीड रिसीव होती है Facebook Lead Ads से अपने dropshipping business के लिए, तो automatically वो लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में, ताकि अपनी सारी लीड्स का वहां पे बैकअप रख सकूं और बाद में अपने डेटा को अच्छे से एनालाइज भी कर पाऊं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, Facebook Lead Ads और Google Sheets के बीच में कनेक्शन बना के। अब जब भी आपको फेसबुक से कोई नई लीड रिसीव होगी तो automatically वो लीड की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे ऑटोमेशन को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे। तो चलिए बनाते हैं कैसा ऑटोमेशन Google Sheets और Facebook Lead Ads के बीच में कि जैसे ही फेसबुक से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी आपके dropshipping business के लिए, तो automatically वो लीड की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। और ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Google Sheets और Facebook Lead Ads के बीच में कनेक्शन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे हंड्रेड फ्री टास्क ऐसा ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की पांच एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट workflow पे, और एक नया workflow हमको यहाँ पे बनाना है। जैसे क्रिएट workflow के बटन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस workflow को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं add Facebook leads to Google Sheets for your dropshipping business. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना हो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया workflow बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा ऑटोमेशन आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए आपको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज हम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए आज का मेरा बड़ा सिंपल सा ऑब्जेक्टिव है। मैं चाहता हूं जब भी मुझे फेसबुक पे कोई नई लीड रिसीव होती है तो automatically वो लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में।
अब एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि मेरा एक dropshipping का बिजनेस है और अपने इसी बिजनेस को प्रमोट करने के लिए फेसबुक पे मैंने अपना एक पेज क्रिएट करके रखा है जिसका नाम है ईज dropshipping, और इसी पेज पे मैंने एक लीड एड भी रन किया है। अब जब भी मुझे नई लीड रिसीव होती है तो automatically वो लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं अपनी गूगल शीट में, ताकि सारे लीड्स का यहाँ पे बैकअप रख सकूं। तो देखिए जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी Facebook lead ads. Facebook lead ads पे नई लीड मिलते ही इंस्टेंटली हमारा workflow ट्रिगर हो जाएगा और हमारी एक्शन एप्लीकेशन मतलब गूगल शीट में नई लीड की डिटेल्स automatically एंटर हो जाएंगी। तो चलते हैं हम Pabbly Connect पे। सबसे पहले चूज करते हैं हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जिसका नाम है Facebook Lead Ads. यहाँ से मैंने चूज करी अपने ट्रिगर एप्लीकेशन और ट्रिगर इवेंट हमारा क्या होगा, ट्रिगर इवेंट हमारा होगा न्यू लीड, मतलब फेसबुक पे नई लीड मिलते ही हमारा workflow automatically ट्रिगर हो जाएगा। तो यहाँ से मैं चूज करूंगा अपना trigger event new lead instant. अब फेसबुक पे नई लीड इंस्टेंटली जैसी हमको मिलेगी तो हम क्या करना चाहते हैं, हमारी एक्शन एप्लीकेशन मतलब गूगल शीट में सारी लीड्स की डिटेल्स एंटर करना चाहते हैं। तो एक्शन इवेंट हमारा होगा ऐड न्यू रो और एक्शन एप्लीकेशन हमारी होगी google sheets. अब देखिए google sheets और Facebook Lead Ads दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले फेसबुक का अकाउंट मैं यहाँ पे कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से, कि जैसे फेसबुक पे जो लीड एड हमने रन किया हमारे पेज पे, इस पर जैसे कोई नई लीड मिलेगी तो automatically वो लीड की डिटेल्स को Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो उसके लिए हमें हमारा फेसबुक का अकाउंट कनेक्ट करना पड़ेगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, इसके बाद आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे। अब देखिए मेरा फेसबुक का अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है न्यू टैब पे। तो जैसे मैं क्लिक करूंगा connect with Facebook lead ads पे तो automatically हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा और फेसबुक का अकाउंट यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा अकाउंट यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद सबसे पहले हमको चूज करना हमारा पेज और लीड जेन फॉर्म। तो फेसबुक पे जितने भी पेजेस आपने क्रिएट करें अपने अकाउंट पे, वो सारे पेजेस भी अभी आपको यहाँ पे दिखने लग जाएंगे। इनमें से वो पेज हमको यहाँ पे सिलेक्ट करना है जिसका रिस्पॉन्स हम कैप्चर करना चाहते हैं Pabbly Connect के पास और जिस पेज पे हमने लीड फॉर्म बना के रखा है। तो देखिए जो मेरे पेज का नेम है उसका नाम है ईज dropshipping. तो मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपना पेज जिसका नाम है ईज dropshipping और इस पेज पे मैंने कई सारे लीड जेन फॉर्म बना के रखे हैं, वो सारे फॉर्म भी अभी आपको यहाँ पे दिखने लग जाएंगे। जैसे ये पेज मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है, लीड जेन फॉर्म देखिए यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी लीड फॉर्म आपने बना के रखे हैं वो सब आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। इनमें से जो मेरे फॉर्म का नेम है उसका नाम है dropshipping. मैं चाहता हूं जब भी कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करे और एक नई लीड जनरेट हो तो automatically हमारा workflow ट्रिगर हो जाए। अगर आप चाहें तो ये वाला ऑप्शन भी यहाँ पे चूज कर सकते हैं, ऑल लीड जेन फॉर्म्स वाला ऑप्शन। इससे क्या होगा, अगर आपने मल्टीपल फॉर्म्स क्रिएट करके रखे होंगे तो किसी एक फॉर्म से भी कोई नई लीड जनरेट होगी तो automatically आपका workflo ट्रिगर हो जाएगा। और इंडिविजुअली भी आप चाहें तो किसी एक फॉर्म को चूज कर सकते हैं। तो मान लीजिए मेरे फॉर्म का नेम है dropshipping.
तो फॉर्म मैंने यहाँ पे कर लिया सिलेक्ट और पेज भी मैंने यहाँ पे कर लिया सिलेक्ट। अब मैं क्लिक करूंगा save and send test request के बटन पे, तो आप देखेंगे Pabbly Connect यहाँ पे वेबहुक रिस्पॉन्स का वेट करने लग गया है। और नोट पे हमको बोला है कि जैसे आप save and send test request के बटन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको एक टेस्ट सबमिशन करना है। टेस्ट सबमिशन इसलिए करना है क्योंकि ये जो एग्जांपल है ये मैं रियल टाइम में रन नहीं कर रहा हूँ, जो लीड एड है ये रियल टाइम में मैं रन नहीं कर रहा हूँ, इसलिए मुझे यहाँ पे एक टेस्ट सबमिशन करना पड़ेगा। और आप देखेंगे जैसे मैं एक टेस्ट लीड जनरेट करूंगा तो उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा इस वेबहुक रिस्पॉन्स की मदद से। तो टेस्ट लीड जनरेट करने के लिए हम चलते हैं मेटा फॉर डेवलपर्स पे, क्लिक करते हैं माय एप्लीकेशंस पे। माय एप्लीकेशंस पे क्लिक करते ही ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखेगा टूल्स का, क्लिक करना आपको टूल्स पे। इसके बाद आपको जाना है lead ads RTO debug tool पे और देखिए यहाँ पे आपके सामने lead ads testing tool open हो चुका है। अब यहाँ पे हमको वही पेज और फॉर्म सेलेक्ट करना है जिसके लिए हम एक नई लीड जनरेट करना चाहते हैं। तो देखिए जो पेज का हमारा नाम था उसका नाम था ईज dropshipping. यहाँ से मैंने चूज कर लिया अपना पेज और मेरे फॉर्म का नेम था dropshipping. अब देखिए जैसे मैं प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करूंगा तो वही फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा और जैसे इस फॉर्म को मैं फिल करूंगा तो automatically एक नई लीड जनरेट होगी और उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास automatically कैप्चर कर लेगा। तो क्लिक करते हैं हम प्रीव्यू फॉर्म पे। तो देखिए सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे फिल कर दी है। लीड का फुल नेम है डेमो टेस्ट, ये है लीड की mail ID demo at the rate Pabbly dot com और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। अब जैसे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा, सबमिट पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे एक नई टेस्ट लीड जनरेट हो चुकी है और ये लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर चुका होगा क्योंकि इस पेज को और इस फॉर्म को मैं पहले ही कनेक्ट कर चुका हूं Pabbly Connect से। तो चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए आपके सामने यहाँ पे हमको वेबहुक रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। जैसे ही वो फॉर्म मैंने यहाँ पे फिल किया है उसकी सारी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर ली है। तो देखिए ये है लीड का फुल नेम डेमो टेस्ट, ये है लीड की मेल आईडी और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो सही से काम कर रहा है। हमने फेसबुक के अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जब भी आपको अपने dropshipping business के लिए कोई नई लीड रिसीव होगी फेसबुक से तो automatically वो लीड की डिटेल्स को Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। अब वही लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में, तो अब गूगल का अकाउंट मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से, तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे। इसके बाद आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे। जैसे आप ऐड न्यू कनेक्शन पे जाएंगे, क्लिक करेंगे आप साइन इन विद गूगल पे, फिर आपको अपना अकाउंट चूज करना है, ऑथराइजेशन प्रोवाइड करनी है, तो आपका गूगल का अकाउंट भी कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। पर ये स्टेप मैं पहले ही कर चुका हूं, तो डायरेक्टली मैं क्लिक करूंगा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे, क्लिक करूंगा मैं सेव पे, तो जो मेरा गूगल का अकाउंट है वो यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा अकाउंट यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद वो स्प्रेडशीट आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है जिसमें आप सारी लीड्स की डिटेल्स एंटर करना चाहते हैं। तो देखिए जो मेरी स्प्रेडशीट का नेम है उसका नाम है लीड्स डिटेल्स। जैसे ही मैं Pabbly Connect पे जाके ये स्प्रेडशीट यहाँ पे चूज करूंगा तो जो भी कॉलम्स मैंने बनाए थे अपनी स्प्रेडशीट में, ये सारे कॉलम्स अभी आपको दिखने लग जाएंगे Pabbly Connect पे।
तो चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए सारे कॉलम्स यहाँ पे आ चुके हैं। शीट हमारे सिस्टम ने automatically डिटेक्ट कर लिया है क्योंकि एक ही शीट पे यहाँ पे क्रिएट करके रखी थी। अब वन बाय वन करके ये सारी फील्ड्स हमको यहाँ पे करनी है फिल, और ये हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है हमारे ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब Facebook Lead Ads से, उसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे तो Facebook Lead Ads जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, जो कि हमारी प्रीवियस स्टेप थी, वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था आपके ट्रिगर एप्लीकेशन से, वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो ये था लीड का फुल नेम डेमो टेस्ट, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप कुछ इस तरीके से। इसी तरीके से जो लीड की मेल आईडी है वो भी मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप, और इसी तरीके से जो लीड का कॉन्टैक्ट नंबर है वो भी मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप। आप देख सकते हैं सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे फिल कर दी है। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब क्या होता है और इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जब भी हमारा workflo रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है, ये डेटा automatically नए डेटा से चेंज हो जाएगा। बड़े आसान शब्दों में मैं आपको समझाऊं तो जब भी आपको फेसबुक से कोई नई लीड रिसीव होगी तो automatically वो नई लीड का कॉन्टैक्ट नंबर, नेम, ईमेल, सारी डिटेल्स अपने आप यहाँ पे आके अपडेट हो जाएंगी। अपने आप आपका workflo ट्रिगर होगा और अपने आप ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। आपको कोई भी मैनुअल वर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस, क्योंकि अगर हम यहाँ पे ये डेटा कुछ इस तरीके से मतलब मैनुअली टाइप कर देते तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, फिर हमारा workflo काम नहीं करता। इसलिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया मैपिंग का। अब देखिए जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, automatically ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। और देखिए हमको एपीआई रिस्पॉन्स यहाँ पे रिसीव हो चुका है, इसका मतलब ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो चुकी हैं गूगल शीट की रो में। तो चलता है हमारी गूगल शीट पे और देखिए सारी डिटेल्स यहाँ पे आ चुकी है। ये है लीड का फुल नेम, ये है लीड की मेल आईडी और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। इसका मतलब जो ऑटोमेशन हमने बनाया Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा ऑटोमेशन बना दिया है जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। जैसे आपको अपने dropshipping business के लिए कोई नई लीड रिसीव होगी Facebook Lead Ads से, automatically वो डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। तो अगर आप भी इस workflo का यूज करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.